Hello everyone, welcome to Get More Info YouTube channel. So आज के जो gk questions रहेंगे, इंपॉर्टेंट gk questions, ये जो क्वेश्चंस हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं chsl examination के लिए। ssc chsl examination के लिए ये gk questions बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं मैं जो भी gk questions लाती हूँ ये सभी जो प्रीवियस एग्जामिनेशन हो चुके हैं उनमें जो क्वेश्चन पूछे गए हैं या जो रिपीटेड क्वेश्चंस रहते हैं, ज़्यादातर पूछे जाते हैं जो क्वेश्चंस सभी एग्जामिनेशन में, उन्हीं को मैं आपको कलेक्ट करके लाती हूँ। सो, आज का ये वीडियो भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। जैसा कि आप जानते हैं chsl के एप्लीकेशन स्टार्ट हो गए हैं, अगस्त में आपका एग्जाम होगा, तो ये वीडियो आपको हेल्पफुल हो सकता है, एंड तक जरूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, वोमडिला दर्रा किस राज्य में स्थित है? भारत के किस राज्य में है वोमडिला दर्रा? इसका आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश। वोमडिला दर्रा अरुणाचल प्रदेश में है। नेक्स्ट, भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। इसका आंसर होगा अरावली पर्वत श्रृंखला भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्रतिहार वंश का महानतम शासक कौन था? और इसका आंसर होगा नागभट्ट। ये क्वेश्चन भी कई टाइम रिपीट हुआ है, इसको भी अच्छे से याद रखिएगा। चार मीनार का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, काफी टाइम पूछा गया है। चार मीनार का निर्माण किसने करवाया था? आंसर होगा कुली कुतुब शाह ने। चार मीनार का निर्माण कुली कुतुब शाह के द्वारा करवाया गया था। नेक्स्ट, मंत्रियों के वेतन और भत्ता ये कौन तय करता है, कौन डिसाइड करता है इनकी सैलरी? तो आंसर होगा पार्लियामेंट। संसद ये डिसाइड करती है मंत्रियों के जो वेतन है, भत्ता है, सैलरी है, वो डिसाइड करती है। नंदा देवी पीक किसका हिस्सा है? Most important question, Nanda Devi peak. Answer Garhwal Himalaya का। हिमालय के अलग अलग क्षेत्र होते हैं जिसमें से गढ़वाल हिमालय का एक भाग है ये। वायुमंडल में दूसरी सबसे अधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस कौन सी है? क्योंकि पहली जो गैस है सबसे ज्यादा पाई जाती है वो सभी को पता है। दूसरे नंबर पर कौन सी है? ऑक्सीजन। वायुमंडल में दूसरी सबसे अधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस ऑक्सीजन। पटकाई बम पहाड़ियां भारत के किस भाग में स्थित है? Most important question, Patkai Bum पहाड़ियां भारत के किस भाग में स्थित है? आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड में पटकाई बम पहाड़ियां पाई जाती हैं, जो कि भारत के पूर्वी भाग में है।
कुमायूं हिमालय किन दो नदियों के बीच स्थित है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन कर लीजिएगा। कुमायूं हिमालय, आंसर सतलुज और काली, ये दो नदियों के बीच है हुमायूं, कुमायूं हिमालय। मोहनजोदड़ो की जो प्राचीन सभ्यता का स्थल है वो हम जानते हैं पाकिस्तान में है, लेकिन ये पाकिस्तान के किस प्रांत में स्थित है? सिंध में। सिंध में है ये मोहनजोदड़ो जो है ये पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है। मूसी नदी किस नदी की सहायक नदी है? आंसर कृष्णा नदी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। सोशल हार्मनी पुस्तक के लेखक कौन हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सोशल हार्मनी पुस्तक के लेखक नरेंद्र मोदी जी। नरेंद्र मोदी जी हैं इसके लेखक, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत के संविधान में द्विसदनीय संसद का प्रावधान किस संविधान से लिया गया है? ब्रिटिश संविधान से। द्विसदनीय संसद का जो प्रावधान है ये ब्रिटिश संविधान से लिया गया है। बलूत के पेड़ के फल को क्या कहा जाता है? और इसका आंसर होगा एकॉन के पेड़ के फल को एकॉन कहते हैं। नेक्स्ट, राष्ट्रकूट वंश का शासक कौन था? राष्ट्रकूट वंश का शासक, इसका आंसर होगा ध्रुव। राष्ट्रकूट वंश का शासक ध्रुव था। नेक्स्ट, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली महिला हॉकी खिलाड़ी कौन है? Answer Rani Rampal. Most important है, नोट डाउन कर लीजिएगा, रानी रामपाल। पुष्कर मेला कहाँ लगता है? अब देखिए पुष्कर मेला कहाँ लगता है, नाम से ही समझ आ रहा है ये पुष्कर में लगता है, लेकिन फिर भी अगर आपके पास ऑप्शन आता नहीं है पुष्कर तो आप आंसर देंगे अजमेर राजस्थान, क्योंकि ये अजमेर के पास में ही है। ओबीसी का फुल फॉर्म क्या होता है? ज़्यादातर कैंडिडेट जानते ही होंगे, आंसर आप comment कर दीजिएगा। जी हाँ, और इसका आंसर होता है अदर बैकवर्ड क्लासेस। जो फुल फॉर्म है ये भी पूछे जाते हैं एग्जामिनेशन में, इस पर मैं अलग से वीडियो अपलोड करूंगी। सती प्रथा का सबसे अधिक विरोध किसने किया था? सती प्रथा का इसका आंसर होगा राजा राम मोहन राय ने सबसे अधिक विरोध किया था सती प्रथा का। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी नोट डाउन कीजिएगा। अंतिम मुगल शासक कौन था? पहला जो मुगल शासक था वो बाबर था, लेकिन अंतिम कौन था? आंसर होगा बहादुर शाह जफर। देखिए पहला और लास्ट ये दो जरूर याद रखिएगा, क्वेश्चन आता है ये। गोधरा कांड किसके लिए प्रसिद्ध है? कांड हुआ था गोधरा कांड, ये किसके लिए प्रसिद्ध हुआ था? आंसर रेल में लोगों को जलाए जाने के कारण। नेक्स्ट, भारत में हरित क्रांति के जनक किसको कहा जाता है? हरित क्रांति का जनक आंसर होगा एम एस स्वामीनाथन को हरित क्रांति का जनक कहते हैं।
सार्स क्या है? सार्स, SARS, ये क्या है? ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और इसका आंसर होगा ये एक विषाणु द्वारा फैलने वाली बीमारी है। नेक्स्ट, मंडल कमीशन किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में लागू किया गया था? मंडल कमीशन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आंसर होगा वीपी सिंह के शासनकाल में या कार्यकाल में। लाल बहादुर शास्त्री जी की समाधि स्थल का नाम क्या है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर होगा विजय घाट। लाल बहादुर शास्त्री की समाधि स्थल का नाम है विजय घाट। सुएज नहर किसको जोड़ती है? अभी मैंने दो दिन पहले एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें आपको बताया था कि सुएज नहर कहाँ पर है। अब यहाँ पर क्वेश्चन है कि सुएज नहर किसको जोड़ती है, तो आंसर होगा लाल सागर और भूमध्य सागर को सुएज नहर जोड़ती है। मसालों की रानी किसे कहते हैं? अगर आपको इसका आंसर आता है तो comment कर दीजिएगा और इसका आंसर ज़्यादातर कैंडिडेट को आता ही होगा। मसालों की रानी किसको कहते हैं? इलायची को। इलायची मसालों की रानी कहलाती है। नोट डाउन कीजिएगा, इस तरह के क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। ओके, सो ये थे आज के इम्पोर्टेंट gk questions जो कि आपके एसएससी यानी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के जो CHSL examination है, combined higher secondary level examination के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये सारे ही क्वेश्चंस 12th लेवल के क्वेश्चंस हैं एंड ये प्रीवियस एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं, तो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। आपका अगस्त में एग्जामिनेशन है, अच्छे से तैयारी कीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस नोट डाउन करते रहिएगा एंड सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो रहेंगे मैं कोशिश करूंगी आपको ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस अपलोड करूं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.